अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel jk student corner में। इस वीडियो के माध्यम से दोस्तों मैं आपको फिर से एक इंपॉर्टेंट अपडेट प्रोवाइड करूंगा। क्लास 10th, 11th या 12th class के अगर आप Summer zone के स्टूडेंट हैं तो आप ये वीडियो एंड तक देखना। मैं आपके यहाँ पे क्या क्या डाउट्स क्लियर करूंगा सबसे पहले मैं आपको वो बता देता हूँ। सबसे पहले तो हम 12th class की बात करते हैं। आपकी डेट शीट के रिगार्डिंग जो आपकी रिवाइज डेट शीट हुई है उसके बारे में बताऊँगा और कुछ टिप्स बताऊँगा कि आप एग्जाम कैसे क्रैक कर सकते हैं। सब कुछ मैं इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा, तो आप वीडियो एंड तक देखना। अब हम बात करते हैं 10th class के बारे में। मैं क्या बताऊंगा इस वीडियो के माध्यम से। 10th वालों को भी यहाँ पे मैं कुछ टिप्स देने वाला हूँ, तो 10th वाले भी ये वीडियो एंड तक देखना। 11th के बारे में बताऊंगा कि आपकी डेट शीट जो है कब तक आउट होगी और आपके एग्जाम जो है कब होंगे, और आपको स्टडी मटेरियल, नोट्स के सॉल्ट पेपर इनफ है या यहाँ पे 40% रिलैक्सेशन के चांसेस है या नहीं, ये सब कुछ यहाँ पे डाउट्स जो है आपके वो मैं इस वीडियो के माध्यम से क्लियर करूंगा। देखिए मैंने पहले भी एक वीडियो बनाई थी, उसमें मैंने आपको बताया था 10th, 11th और 12th class के रिगार्डिंग यहाँ पे अपडेट प्रोवाइड किया था, मगर आप वीडियो एंड तक नहीं देखते हो तो फिर आप कमेंट या मैसेज करते हैं सर इसका क्या होगा। तो मैं देखिए पहले बता देता हूँ, आप वीडियो एंड तक देखना तभी आपको सब कुछ समझ आ पाएगा। अब हम बात करते हैं यहाँ पे डेट शीट की। देखिए मैंने डेट शीट यहाँ पे दिखा रहा हूँ मैं आपको, क्लास ट्वेल्थ की यहाँ पे रिवाइज डेट शीट है। सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहता हूँ आपकी टाइमिंग जो होगी वो सुबह 11 बजे होगी। अब हम बात करते हैं यहाँ पे सबसे पहला एग्जाम 25/3/2022 को होगा, फ्राइडे को। सबसे पहले फैकल्टी ऑफ साइंस, अगर आपको ये पेज चाहिए यानी आपको ये डेट शीट चाहिए तो आप कैसे इसे ले सकते हैं, आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर दीजिएगा। WhatsApp Group की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से आप मुझे मैसेज कर दीजिएगा। सबसे पहले तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ 28/3 को यहाँ पे ज्योग्राफी होगी, 31/3 को यहाँ पे जनरल इंग्लिश होगी। यहाँ पे देखिए मैं आपको सब सब्जेक्ट तो बता नहीं सकता सभी स्ट्रीम्स के, तो आप अगर आपको आपके पास ये डेट शीट नहीं है तो आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं। दोस्तों अब हम बात करते हैं यहाँ पे क्लास 11th के बारे में। क्लास 11th का जो यहाँ पे मास प्रमोशन के चांसेस हैं या नहीं, सबसे पहले हम इसके बारे में बात करते हैं। देखिए मैं आपको बता दूं क्लास 11th को मास प्रमोशन के चांसेस बिल्कुल नहीं है। आपको जो एग्ज़ाम होंगे वो एग्ज़ाम सेंटर में जाकर आपको देने होंगे और रोल नंबर्स भी आपको आपके स्कूल्स में प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। जब आपकी डेट शीट आउट होगी यानी एग्ज़ाम को 5-6 दिन पहले आपके रोल नंबर्स आपको प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। अब हम बात करते हैं आपके एग्जाम कब होंगे, तो देखिए मैं आपको बता दूं सेकंड वीक ऑफ अप्रैल में आपके एग्जाम जो है स्टार्ट हो जाएंगे। अब हम बात करते हैं आपकी जो है डेट शीट कब तक आउट होगी, तो देखिए मैं आपको बता दूं डेट शीट उससे पहले 15 से 20 दिन लेकर आप बैठिए कि उससे पहले 15 से 20 दिन पहले आपकी डेट शीट निकल जाएगी। और दोस्तों अब मैं आपको बता दूं 40% रिलैक्सेशन के चांसेस हैं या नहीं, चाहे 10th class हो, 11th class हो या 12th class को, क्या आपको 40 परसेंट रिलैक्सेशन के चांसेस हैं या नहीं। तो ये देखिए मैं आपको बता दूं, आपको कोई भी 40 परसेंट रिलैक्सेशन नहीं मिलने वाली है, आपको 30 परसेंट ही रिलैक्सेशन दी जाएगी। दोस्तों अब हम बात करते हैं आपके लिए कुछ यहाँ पे टिप्स की। तो देखिए सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, आपके पास ये जो थ्री इयर्स होते हैं 10th, 11th और 12th क्लास, ये बहुत ही कीमती ईयर्स होते हैं, इनको यहाँ पे वेस्ट ना करें, प्लीज़ तैयारी करिएगा दोस्तों। आपके बोर्ड्स यहाँ पे सामने बिल्कुल एक महीना भी है अब आपके पास नहीं है, तो प्लीज़ तैयारी करिएगा। और सॉल्व पेपर या इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के यहाँ पे कुछ आपको चाहिए तो आप यहाँ पे मुझे मॉडल पेपर वगैरह कुछ भी चाहिए तो कमेंट कर दीजिएगा, मैं नेक्स्ट वीडियो उसी पे लेके आऊँगा। सो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो में कुछ भी इन्फॉर्मेटिव लगा है तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। और प्लीज़ सब्सक्राइब करके जाएगा दोस्तों, और ये बिल्कुल ही फ्री होता है। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग।